अस्सलाम अलेकूम मैं हूँ डॉक्टर फिजा खान और मैं हूँ पाकिस्तान भारत की जानिब से कश्मीर पर गासिबाना कबजे को 76 साल मुकमल होने पर पाकिस्तान समय दुनिया भर में आज यौँ में एक जहती कश्मीर मनाया जा रहा है पांच को ऐसा क्या हुआ था पांच ही तारीक को क्यों मकसद है अब्बू से हलाला एक तरफ तो यह आस्मानी कौम पूरे पाकिस्तान को बंद करके कश्मीर को वाजात कराने के लिए सड़कों पे निकल गए रोड पे निकल गए और आज से नहीं निकल रही है 1990 से 1990 से इनका यह तमशन जा दिया है अच्छा को अच्छा के बिल्कुल साथी डेरा इसमाईल खान है वहां पर प्रसी के ओपर अटेक किया गया है दस से ज्यदा लोगों की जानने गई है उस दुनिया की नंबर वन फोज को भी ऐसी ठोकते रहते हैं आए चार थपड़ लगा है पाकिस्तानी आर्मी को वापस चलेगा पाकिस्तानी आर्मी ऐसे बावले की तरह देखती रहती है कहां से मिसाइल आई कहां से लही अरे सर क्या बात है जब अपने से ताकतवर पोज के सामने आते हैं तो पत्लू ने उतर जाती है बेसिकली पाकिस्तानी जो हैं सिर्फ अपनी फॉज ट्विटर पे चला सकते हैं ये शिरीनगर कष्मीर के लिए तो इतनी ड्रामे करते हैं लेकिन इनको अपना घर कभी भी नहीं दिखता है इन पाकिस्तानियों को खास सोर से पाकिस्तान की मीडिया को एक नंबर की हिपोक्रेट मीडिया ही है भारती नेवी ने पाकिस्तानियों के 19 मचोरों को बचाया उसके बाद 8 मचोरों को बचाया मेने स्ट्रीम मीडिया ने एक लेक्र का नहीं किया दोemieा मेत दो मेढ़ी ने छलेकर, कैस्वaşर्त कि कुछ का लेति कंझेकश्मीर के लिए रुद तən 현복 मेंहांवर्मां कि रिऊ तके online रुक्ति है! तुम कैसे ना करवाओगी हलाला तेरा बाप भी करेगा हलाला वह मर चुकी है वह गहरा इंडिया वरी पाकिस्तान की अच्छा लगा पाकिस्तान का जंडा लेके रोडों पे बावलों की तरह फिर रहे हैं नारे लगा रहे हैं पाकिस्तान अब भ़े पाकिस्तान को पाकिस्तान तो मना लो पेले क्या मांगते हैं वो सिर्फ अपना हक वो कहते हैं कि हमारा बाप हमारा भाई हमारा बेटा जिनको उन्होंने बड़ी मुशकतों से पाला अपोसा जवान किया उनको तालीम दिलाई और अगर वो अपना हक मांग रहे हैं तो आप उनको जो वो गाइब कर देते ये बिल्कुल अच्छी बात कहिए आप माएं बन्रा बन्रा सालों से ठड़क रही हैं और क्या को क्या से खुश्क हो चुगे हो सलाम है हमारे कश्मीरी भाईयों को जिनके मजमूम अजाइम और होसले कभी भी पस्त नहीं हुए हैं चाहे जल्म कितना भी बढ़ा दिया जाए ना तो इनको बिलूचस्तान में जल्म देखता है ना इनको फाटा हम देखता है इनको सिर्फ जल्म ऋखर हो सिर्फ नगर में इक किसी का भी निए इसका हाल हम गरीब का यह हालात है जो एक जगे में लोग कटा कर ले वे हैं सब को गुली चला ले खातम कर ले हैं अगर महरंग बलोच का अपने प्रोटेस यह आप यह चीदें देख रही होंगी तो आपको आइडिया हुए को बड़ी लंगी चोड़ी उनक बड़ी ऑँसे तरफी हो ले कि और पाकत्त राया है कर रहे है तो आईदेश्थी लोगों पूलियां प्रोटेस थाक्रेश आथक्री करिया लेकि मैं देकी रिख्वास दीजारी है या कि जो लोग पूर अमन ना हों, जो लोग पाकिस्तान की बेहतरी ना चाहते हों, जो लोग किसी के कहने पे कुछ कर रहे हों, आपको लगता है कि वो इसलामध प्रेस कलब के बार जागे, साथ दिन बैठे रहेंगे, कि वही हमारा गुज़ बहुत जाती की गई, कि उनके उपर पुरतरशदुद वाकियात भी करवाए गए, उनको अबरीज नहीं दी गई गई, मीडिया का बिलकुल, हमारा ये मीडिया जो है, जो मेंस्ट्रीम मीडिया है, जो लिफाफे लेकर खामोश हो जाता है, इनकी आवाज क्यों नहीं बने, क्या मांगते हैं, वो सिर्फ अपना हक, वो कहते हैं कि हमारा बाप, हमारा भाई, हमारा बेटा, जिनको उन्होंने बड़ी मुशकतों से पाला अपोसा जवान किया, उनको तालीम दिलाई, और अगर वो अपना हक मांग रहे है, तो आप उनको जो वो गाइब कर देते, ये बिलकुल गलत बात है, उनको को फैसला देंगे, इस इन ठेकेदारों की चाहिए वो मजब के हैं, चाहिए वो सियासत के हैं, ये उनकी खेंची, हमें 26 साल नफरतों में लगा दिया, कि वो दुश्मन है, वो दुश्मन है, आज वो चांद पे पहुंच गया, आज वो दुनिया की बड़े-बड़े दिया है, मैं आपकी बात को बिल्कुल इंडोर्स करूंगी, कि हमें ये नहीं देखना चाहिए, कि उनके पास असलाह कितना है, उनकी फॉज कितनी है, हमें ये देखना चाहिए, कि उनकी जो एकॉनमी है, वो कहां जा रही है, उनका लिटरिसी रेट कहां जा रहा है, इंट आपका कल्चर वो है आपका जबान वो है अफरत और मौट वो तो अपसे उनको जो है वो इंकार कर सकते हमारे एक हम एक हैं आप यहां से जाएं अगर आप मश्रुब पंजाब चले जाएं आपको नहीं महसूस होगा कि आप लहूर में पे रहें गांडिया में पे रहें तो कि लकीरें जो हैं उन सरमायादारों की इस ठेकेदारों की चाहें वो मजभब के हैं चाहें वो सियासत के हैं यह उनकी खेंचुई हमारे और उनके दिल दूर नहीं है और हम यहीं चाहते हैं के महबत और भाईचारा और अमन काइम रहे हम जिस खानवादे से रखते हैं जि यह एक्षिक तरेफ्श की भी ज esswe कहां से हो रहे हैं आपने अंदर रहे हैं बाहर कोई करवार है क्या कहना अदमी को एक आदमी को पूसित्बिड कीया तो यह हैं यह उनको रह जल चाहिए कि हमारी जो इसके उटियन ने बनानी है, इतर करनी है, ठीक है, तो जब सारा तुज़ जो एक साड़ पर लगी होगी, तो फिर ये क्या कर सकते हैं, बड़े पलाइट वे में ये बात करें, लेकिन ये है कि जिसकी जो जिमेदारी है, वो अगर अपनी जिमेदारी पूरी नहीं करेगा, त हमारा बचा है, इदर भी जो मरत है, ये मारा बचा नहीं है, ये मारा बचा नहीं है, मैं अब से ये स्वाल जवाब लेने, किसका हुकमत सही है, मेरे ख्याल से तो जिसके दोर में पाकिस्तान की बेहतरी हुई होगी, उसकी हुकमत सही का हुकमत भी सही नहीं हो रहे है, किस डिरा-ईस्माइब खानमें अटेक हो रहे भी आज डिरा-ईस्माइब खानमें एक हो डस से ज़्यादा जो पोड़़्ा जुए सके हों और उन एक्ष pois एक प। इस ट्राइशन्प Ahora ही है क्या इस्टबुछ नहीं करा बादबाद इसके जिमेदार हकूमति है और हम लोग हैं जो इस बात पर देखते नहीं है कि पास बोड डाल डाल दें अपना अपना भी फाइदा देखना चाहिए कि जो आ पोड बेसिक चाल रहे हैं पाकिस्तान के लोग एलेक्शन और्य चीळे और वह भी होने वाले नहीं क्या देखें ना सिंपल है कि जब तक स्टेबिलिटी नहीं आएगी ना पाक्सान के अंदर बिल्कुल उसके बगार जो नहीं कोई भी हमारा मुलक प्रॉपरली काम नहीं कर सकता है तो इशू फेस करने पड़ेंगे और सेकंड नमर पर जो आरेडी पहले चल अगर हर बंदा अपनी ड्यूटी प्रॉपरली कर रहा होगा ना तो फिर यह मसले खुद है पूरा वीडियो आपने देख लिए वीडियो देखने के बाद में आपके दिमायक में जो भी विचार चल रहे हैं उन विचारों को घर मत लेके जाईए सारे के सारे कमेंट शेक् हुआ खो आपके जेक्ट वीडियो आपके अद्मूरीक बाद म Arbeitsmarkt